क्या पता है आपको कि अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में या किसी भी यूरोपियन कंट्री में जब भी कोई कभी नया ट्रेंड आता है तो सबसे ज़्यादा इंडिया में कॉपी होता है। उन्होंने कुत्ते बिल्ली पाले ताकि उन बेचारे बेजुबानों को अपना घर मिल सके। हमारे यहाँ लोगों ने उसे स्टेटस का सिंबल समझ लिया और हमारे यहाँ के लोग भी अपने यहाँ पर कुत्ते बिल्ली पालने लगे। यहाँ तक तो बात ठीक थी, लेकिन यहाँ के लोगों ने वहाँ से कुत्ते बिल्ली मंगा कर अपने यहाँ पर पाले और उसको स्टेटस का सिंबल बना लिया। अब भारत देश में कुछ हो या ना हो ना, व्यापार बहुत अच्छा होता है और इन व्यापार करने वालों ने कुत्तों के मामले तो हद ही कर दी। इन्होंने इतनी ज़्यादा कुत्तों की फसलें यहाँ पर पैदा कर दी, इतनी ज़्यादा कुत्तों की नस्लें यहाँ पैदा कर दी कि आज की तारीख में अमेरिकन पिटबुल, जर्मन शेफर्ड आपको गली के आवारा कुत्तों के साथ में प्लास्टिक चबाते हुए दिख जाएंगे। तो ये जितने भी इंटेलेक्चुअल किस्म के लोग हैं, जितने भी कूल डूड वाले लोग हैं, इनके लिए एक नया ट्रेंड आ रहा है यूरोपियन कंट्रीज से निकल के। हाँ, सारे के सारे ट्रेंड वहीं वो बड़ी वाली जो महाशक्ति है ना अमेरिका, वहीं पे तो सेट होते हैं। उन लोगों ने अपने देश की लेबर क्लास को जीन्स की पैंट पहनाई ताकि कम गंदी हो और ज़्यादा धोना ना पड़े। लेकिन ये क्या, हमारे देश में इन कूल डूड वाले लोगों ने फैशन का सिंबल बना दिया। उन लोगों ने एक बार कहा कि भैया अपने दांतों को नमक से, कोयले से, दातुन से मत साफ़ किया करो, आपके मसूड़ों को तकलीफ पहुंचती है। हमने पूछा तो किससे साफ़ करें? उन्होंने कहा ये लो, इस कोलगेट से साफ़ कर लो, इस पेप्सोडेंट से साफ़ कर लो, ये सॉफ्ट भी रहेगा, आपके दांत भी साफ़ रहेंगे। हमको तो बेचारे वो दांतों के फेयर एंड लवली देकर चले गए और खुद हमारे यहाँ के नीम के दांतों लेके च्यूइंग स्टिक्स के नाम पर बड़े महंगे महंगे दामों में बेचने लगे। तो भैया आज के दौर में ऐसे बहुत सारे शब्द चल गए हैं जैसे hypertension, tension, depression, anxiety, stress. और इस स्ट्रेस रिलीफ मैनेजमेंट का बाजार तो इतना बड़ा हो चुका है जिसकी हम और आप कल्पना भी नहीं कर सकते। तो मेरे सभी कूल डूड भाइयों, हमारे देश में एक नई थेरेपी आने वाली है जिसका नाम है cow cuddling. Cow cuddling का मतलब है गायों को गले लगाना। ना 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 ना, ऐसे नहीं कि गाय तुम्हें सड़क पर मिली और तुमने उसे जादू की झप्पी दे दी, मकसूद भाई तुम बहुत मस्त काम करते हो। बाकायदा 60 से 90 मिनट का सेशन होने वाला है ये, जिसके अंदर गाय के साथ खेला जाएगा। और इस 60 से 90 मिनट के सेशन के लिए फीस भी है जो कि है $300, यानी भारतीय करेंसी में अगर हम उसे कन्वर्ट करें तो 22,000 रुपये के बराबर। इतने में तो सेकंड हैंड आईफोन 8 आ जाता है भाई। अब आप ये पूछेंगे कि इन गाय को गले लगाने से क्या हो जाएगा, तो भाइयों इन लोगों का कहना है कि ये 22,000 रुपये देने के बाद इन लोगों को बड़ा रिलैक्स महसूस होता है उन जानवरों के साथ समय बिताने में, क्योंकि इन 90 मिनट में लोग इन जानवरों के साथ अपना रिलैक्सिंग टाइम बिता रहे हैं। और हम इंडियंस की तरह नहीं सोचते वो लोग कि मेरे पड़ोसी ने 350 सीसी की बाइक ली तो मैं 500 सीसी की लाऊंगा, वो 4 व्हीलर लेकर आया मैं 6 व्हीलर लेकर आऊँगा। ऐसे नहीं सोचते, हर चीज़ के पीछे एक साइंटिफिक रीज़न होता है।
जैसा कि हमारे भारत में शुरुआत से होता है। उन्होंने ऐसे नहीं कह दिया था कि गाय पालो, घर में सुख शांति रहेगी, तरक्की आएगी, खुशहाली बनी रहेगी, तब तो मानना नहीं था। अब आ रहा है ट्रेंड, आ रही है नई थेरेपी, 5,000 10,000 रुपये देना हर घंटे के गाय को गले लगाने के लिए। इस ट्रेंड की शुरुआत कहाँ से हुई, जरा इसको देखते हैं। हॉलैंड नाम से मशहूर एक देश नीदरलैंड्स के एक छोटे से गांव रूवर में इस ट्रेंड की शुरुआत हुई थी। वहाँ पर डच भाषा के शब्द बड़ा प्रचलित है, को नफलिन, जिसका मतलब है गाय को गले लगाना। गाय की पीठ और गर्दन सहलाने से बड़ा आराम मिलता है गायों को, और साथ ही साथ जो सहलाता है उसको भी बड़ा रिलैक्स सा महसूस होता है। ऐसा मैं नहीं है, बीबीसी की रिपोर्ट कहती है। और इसके पीछे उसने जो साइंटिफिक रीज़न दिया है वो ये दिया है कि जो गाय का जो बॉडी टेम्परेचर है वो ह्यूमन बॉडी से ज़्यादा होता है और इसकी जो हार्ट रेट है वो ह्यूमन बॉडी से कम होती है। तो ऐसे में जब हम गाय को गले लगाते हैं तो उसका हाई बॉडी टेम्परेचर और लो हार्ट रेट हमारे बॉडी को रिलैक्स महसूस कराता है। और साथ ही साथ बीबीसी रिपोर्ट ये भी कहती है कि गायों को हग करने से, गायों को गले लगाने से हमें पॉजिटिव एनर्जी मिलती है। इससे इंसानों के शरीर में ऑक्सीटोसिन हार्मोन बनता है जो कि तनाव को कम करने में मदद करता है। तो भाई ऐसे ही नहीं हमारे बुजुर्गों ने कह दिया था कि गाय को पालो। उनके हर एक काम के पीछे कोई ना कोई साइंटिफिक रीज़न होता था। बस हमें ये पता करना है कि क्या वो साइंटिफिक रीज़न जो उस समय पर चलता था, क्या वो आज के कॉन्टेक्स्ट में सही है। अगर वो सही है तो उसको फॉलो करो, और अगर आपको लगता है कि वो ट्रेंड अब पुराना हो चुका है या फिर अब वो आज के कॉन्टेक्स्ट में सही नहीं बैठता, तो आप उसको हटाकर फिर आप आगे बढ़ सकते हो। तो दोस्तों आ रहा है ये नया वाला ट्रेंड जिसके साथ आने वाले समय में गायों के साथ में सेल्फी खिंचवाई जाएंगी। और मैं दिल से चाहता हूँ कि ये ट्रेंड भारत में आए यार, इसी बहाने इन बेजुबानों की एक अच्छी देखभाल तो हो पाएगी। चंद पैसों के लालच में ही सही, लोग कम से कम इनकी सुरक्षा तो करेंगे, इनका लालन पालन तो ढंग से करेंगे। इस cow cuddling सेशन की एक सबसे बड़ी खास बात यह है कि ये किसी भी सड़क चलती गायों के साथ में नहीं किया जाता। कहीं ऐसा ना हो कि आप सड़क पर चलते किसी भी गाय को आप जादू की झप्पी दे दो और वो गाय फिर आपको लात मार दे, सींग मार दे, फिर आप चोटेल होकर आप घर पर आ जाओ और फिर आप लोग मिलकर मुझे गालियाँ दो कि मेरी वजह से ऐसा हो गया, इसने बताया था, इसने बताया था cow cuddling के बारे में। जिन गायों के साथ में सेशन किया जाता है इन गायों को बहुत अच्छे से रखा जाता है और इनको बाकायदा ट्रेंड किया जाता है ताकि कोई भी एक अननोन बॉडी जब उन गायों के पास में आए तो ये उसको देखकर एक अनजाना सा व्यवहार ना करें। तो मेरी इस आखिरी बात को वो स्टार बना दिया जाए, जैसे स्टार होता है टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाई, तो ये वो कंडीशन है उस cow cuddling की। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी और अच्छे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।